अब इसके अंदर अगर हम देखें तो ये जो लेट्स से प्रोग्राम, ये प्रोडक्ट स्ट्रक्चर हमने बनाया था, ये फैमिली ट्री जिसको मैं कह रहा हूँ, इसके अंदर ये हो सकता है जैसे इस केस में भी था कि एक जो कंपोनेंट है वो एक से ज़्यादा डिफरेंट सब असेंबलीज या उसमें यूज़ हो रहा हो और वो डिफरेंट लेवल के ऊपर जाकर यूज़ हो रहा होगा। लेट्स लुक एट के लेवल से क्या मुराद है। uh, जो कि एंड प्रोडक्ट होता है उसको हम लेवल ज़ीरो देते हैं और फिर जैसे जैसे उसके अंदर यूज़ हो रहे हैं वो level one, level two, level three and so on उसके अंदर यूज़ होता है। हमने ये करना है कि एक कंपोनेंट दो डिफरेंट लेवल के ऊपर नहीं हम उसको रख सकते, क्योंकि उसका एक ही रिकॉर्ड बनना है, उसके दो रिकॉर्ड नहीं बनने। तो उसके लिए हमें उसको अलाइन करना पड़ेगा टू लोएस्ट लेवल के ऊपर। वो मैं आगे एक्सप्लेन करूँगा कि क्यों। uh, जो बिल ऑफ मटेरियल हैं वो one level at a time उसको हम प्रोसेस कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल ज़ीरो लेवल सबसे पहले होता है, फिर वन लेवल में जो भी कंपोनेंट्स वगैरह होंगे वो प्रोसेस होंगे कि कितने चाहिए ज़ीरो लेवल को प्रोड्यूस करने के लिए, फिर लेवल टू में जितने होंगे वो प्रोसेस होंगे कि लेवल वन के लिए हमें कितने चाहिए और कब चाहिए। तो हम ये नहीं कर सकते कि अगर एक प्रोडक्ट है वो एक जगह लेवल वन में आ रहा है और एक जगह लेवल टू में आ रहा है तो हम इसको सेपरेट रखें। इसको हमें अलाइन करना है और इसको हम लेवल वन पर अलाइन नहीं कर सकते क्योंकि लेवल वन के अंदर ये यूज़ हो रहा है एक और जगह। तो फिर क्या करेंगे हम, जो लेवल वन के अंदर अगर ये प्रोडक्ट पड़ा हुआ और लेवल टू में पड़ा है तो इसको हम नीचे खींच लाएंगे, लेवल टू के ऊपर इसको कंसिडर करेंगे। तो that is what it is called low level coding. इसके अंदर ये देख लेते हैं, प्रोडक्ट स्ट्रक्चर डायग्राम है हमारे पास। ये वही डायग्राम है जो कि ऑसम वो ऑडियो सिस्टम वगैरह के लिए था, तो उसको अब मैंने सिर्फ कोड्स के साथ ले आया हूँ और वो जो इसकी डिफरेंट स्पीकर्स वगैरह की वो फिगर्स वगैरह थी वो मैंने एलिमिनेट कर दी हैं। तो ये ए है ऑसम, इसके अंदर बी और सी यूज़ हो रहे थे। बी के दो यूनिट यूज़ हो रहे हैं एंड सी के तीन यूनिट यूज़ हो रहे हैं। बी के अंदर डी के दो यूनिट और ई के दो यूनिट, जबकि सी के अंदर ई के दो यूनिट और एफ के दो यूनिट हो रहे हैं। अब अगर इधर हम देखें तो ई जो है, ये दोनों ईज जो बी और सी में यूज़ हो रहे हैं ये एक ही लेवल पर हैं, तो इनको हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जबकि एफ के अंदर जी और डी यूज़ हो रहा है। नाउ दो डी यूज़ हो रहे हैं जो कि एफ में जा रहे हैं, बट और इधर।
भी डी यूज़ हो रहा है जो कि बी में जा रहा है। अब ये जो लेवल्स हैं बेसिकली ज़ीरो लेवल ए के फॉल कर रहा है ज़ीरो लेवल पर, लेवल वन में बी और सी फॉल कर रहे हैं, लेवल टू पर इधर D E and F fall कर रहे हैं, लेवल थ्री में G and D again D fall कर रहा है। सो इसके अंदर हो ये रहा है कि डी जो है वो लेवल टू पर भी है और लेवल थ्री पर भी है। अब जैसे हमने बिल ऑफ मटेरियल को प्रोसेस करना है तो सबसे पहले हमारा ए ज़ीरो लेवल प्रोसेस होगा, फिर हमारा बी और सी प्रोसेस होंगे, ये लेवल वन के ऊपर हैं। फिर from B we will calculate के डी कितने चाहिए जो कि लेवल टू पर फॉल कर रहा है। जबकि अगर हम सी वाले ब्रांच में जाएं तो ये डी जो है ये थर्ड लेवल पे फॉल कर रहा है। अब हम ये इसको सेपरेटली नहीं करेंगे, रिकॉर्ड एक ही हमने बनाना है डी का। डी को हम लेवल टू पर नहीं ले जा सकते क्योंकि लेवल टू पर ले जाने के लिए जब तक हम डिटरमिन एफ को नहीं कर लेंगे हम डी की कैलकुलेशन नहीं कर सकते। तो दूसरा तरीका क्या है कि हम इस डी को नीचे पुल कर लें और इसको लेवल थ्री पर ले आएं और फिर इसकी कैलकुलेशन करें, तो ये जो डी है फिर ये लेवल थ्री के अंदर उस डी के साथ प्रोसेस होगा जो सी में के ब्रांच में लाई कर रहा है। तो इसको जो हम देखें तो बेसिकली Low Level Coding जो है वो फिर उसकी शेप कुछ इस किस्म की बन जाएगी कि आपका जो डी है उसको हमने नीचे पुल कर कर लेवल थ्री के अंदर हम ले गए और अब हमारे लिए इशू नहीं बनेगा क्योंकि हम पहले ए को करेंगे, फिर बी एंड सी को करेंगे, फिर बी से ड्राइव किया हुआ लेट से हम ई को करेंगे, सी से ड्राइव किया हुआ ई को करेंगे, तो ये दोनों कंबाइन होकर एक रिकॉर्ड बन जाएगा। ये एक ही लेवल पे फॉल कर रहे हैं, हमें कोई इशू नहीं है। एफ को करेंगे जो कि सी के अंदर यूज़ हो रहा है। जब एफ को हम कर लेंगे तो उससे हम डिटरमिन करेंगे कि डी की कितनी क्वांटिटी हमें चाहिए एफ के लिए। इधर हमारे पास ऑलरेडी वैल्यू होगी कि डी हमें कितने चाहिए बी के लिए। नाउ थर्ड लेवल पर आकर हम इस डी को का एक रिकॉर्ड डेवलप कर सकते हैं जिसके अंदर एफ की क्वांटिटी भी ऐड हो जाएगी और बी की क्वांटिटी भी ऐड हो जाएगी, जिस ये डी जो चाहिए उन दोनों के लिए वो क्वांटिटी ऐड होकर हम एक ही रिकॉर्ड डेवलप कर लेंगे। So this is basically low level coding जो कि हमारे काम को ज़्यादा आसान बना देगा और उसमें किसी किस्म का कोई फिर प्रॉब्लम खड़ा नहीं हो सकता।